तो दोस्तो हम अपनी day to day live में इस प्रकार के एनक सेंटेंस बोलते हैं जिसे तुम्हारे लिए अच्छा होगा यहां से चले जाओ उसके लिए अच्छा होगा कि मेरे साथ चले तुम्हारे लिए अच्छा होगा कि यहां पर मत बैठो इस प्रकार के sentence को हिंदी से इंगलिज में किस प्रकार translate करते हैं चलिए सिखते हैं इसके लिए advanced structure होगा subject plus head better plus verb का first form plus object इनको example की help से और अच्छे से समझते हैं तुम्हारे लिए बहतर होगा यहां से चले जाओ तुम्हारे लिए बहतर होगा ज्यादा मत चिलाओ उसके लिए अच्छा होगा मेरे साथ चले तुम्हारे लिए अच्छा होगा यहां मत बैठो यूँए बैटर डॉन्ट सिट हिएर तुम्हारे लिए अच्छा होगा एक नई कार खरीद लो तुम्हारे लिए बहतर होगा जल्दी करो तुम्हारे लिए बहतर होगा मुझसे बहस मत करो तुम्हारे लिए बहतर होगा अभी सो जाओ यूँए बैटर गो टू स्लिप नाओ तुम्हारे लिए बहतर होगा मुझसे मत चुओ तुम्हारे लिए बहतर होगा कार मत चलाओ तुम्हारे लिए बहतर होगा मेरे पैसे लोटा दो तुम्हारे लिए बहतर होगा क्रिकेट मत खेलो तुम्हारे लिए बहतर होगा ट्रेन चे जाओ तुम्हारे लिए बहतर होगा कि यहां मत लिखो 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 झाल झाल